Hello guys, welcome to the Hindi class. I hope आप सभी अच्छे होंगे और जो भी मैं हिंदी और इंग्लिश के चैप्टर्स पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आ रहे होंगे, है ना। तो और जो भी प्रॉब्लम है आप लोग पूछ लीजिएगा। और हाँ, एक जो इन्फॉर्मेशन है, कुछ लोग कह रहे हैं कि सर आप क्वेश्चन आंसर नहीं दे रहे हैं, तो मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको क्वेश्चन आंसर दूंगा, है ना। और मैं क्वेश्चन आंसर अभी लिख रहा हूँ हिंदी और इंग्लिश। अगर हिंदी का तो मैं ऐसे क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, ठीक है, लेकिन जो भी आपको क्वेश्चन इंग्लिश के और आंसर चाहिए मैं उसे अभी राइट डाउन कर रहा हूँ अपने नोटबुक में, और जैसे ही मैं उसको राइट डाउन कर लूँगा मैं उसका पीडीएफ बनाऊँगा और आपको सेंड कर दूँगा। सो डोंट टेक टेंशन, है ना, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। हाँ, बस आपको इतना ही याद रखना है कि आप पहले समरी याद कर लीजिए, उसके बाद मैं क्वेश्चन आंसर ज़रूर दे दूँगा। एक दो दिन और वेट कर लो, है ना, मैं क्वेश्चन आंसर लिख रहा हूँ। तो और मैंने मैंने तो ये प्लानिंग किया था कि जब मैं कुछ और इंग्लिश के चैप्टर पढ़ा लूँगा, मतलब पाँच छः चैप्टर जब मैं पढ़ा लूँगा तो आप लोगों को क्वेश्चन आंसर दूंगा। लेकिन जितना चैप्टर, जितने भी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर मैं लिख पा रहा हूँ मैं लिख दूंगा और फिर मैं आपको ज़रूर दूंगा, ठीक है। और अभी तो इंग्लिश के कितने चैप्टर हुए, तीन चैप्टर अभी मैंने पढ़ाया है, है ना। तो अभी कुछ ज़्यादा हुआ नहीं है, मैं आपको क्वेश्चन आंसर दूंगा, ज़रूर दूंगा। सो आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तब तक के लिए हम लोग आज हिंदी का पढ़ लेते हैं। और ये आपका हिंदी का नाइन्थ चैप्टर है, प्रगीत और समाज। बहुत लोग इसको प्रगति समझ रहे होंगे, आप इसको अच्छे से पढ़ो, देखो क्या है, ये प्रगीत है ना कि प्रगति। प्रगीत और समाज के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब ये प्रगीत होता क्या है मैं आपको बताऊंगा आगे। और एक चीज़ और, ये जो चैप्टर है, ये जो पार्ट है, आप अगर अपने पुस्तक से पढ़ेंगे ना, पाठ्य पुस्तक में, तो ये इतना हार्ड चैप्टर है, इतने हार्ड हार्ड वर्ड इसमें, इतने कठिन कठिन शब्द लिखे गए हैं इसमें कि बिना शब्दकोश के तो समझ में ही नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने लेकिन यहाँ पे काफ़ी इजी वे में, है ना, बहुत ही आसानी से इसका समरी मैंने बनाया है, सारांश मैंने लिखा है। और मैं इसका जो भी वर्ड इसमें आते जाएगा, वैसे तो मैंने उतने हार्ड हार्ड, उतने कठिन जो शब्द है इसमें इसमें मैंने सम्मिलित ही नहीं किया है इस पाठ में, क्योंकि आपको बस उसका मैं आसान शब्द इसमें मैंने लिखा है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ आ ही गया है। तो पढ़ना है तो कुछ ना कुछ तो आएगा ही ना, ठीक है। तो अब उतना तो हम लोग को पढ़ना ही पड़ेगा।
खैर चलते हैं, देखते हैं क्या है। प्रगीत और समाज के जो रचयिता हैं नामवर सिंह, जैसा इनका नाम है वैसा ही ये फेमस भी थे। ये एक आलोचक थे। क्या थे? आलोचक थे। सो आलोचक कौन होते हैं? आलोचक वो लोग होते हैं जो समाज में होने वाली अच्छाई और बुराई या फिर जो कुछ व्यक्ति होते हैं उनकी अच्छाई बुराई उनके गुणों के बारे में लिखते हैं, है ना, साहित्य के गुणों और अवगुणों को लिखते हैं, तो वही होते हैं आलोचक। अगर इनको किसी में बुराई देखी तो उनकी आलोचना ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो वही थे आलोचक। अगर परीक्षा में आपसे पूछा जाए कि नामवर सिंह मुख्यतः क्या थे, तो आप लिखेंगे आलोचक थे। लेखक तो थे ही, तो लेखक में भी ये क्या थे? कवि थे, निबंधकार थे या कहानीकार थे, क्या थे? तो ये आलोचक थे, काफ़ी फेमस आलोचक थे। इनका जन्म 28 जुलाई 1927 को हुआ। कहाँ हुआ? जियनपुर, वाराणसी और उत्तर प्रदेश में हुआ, ठीक है। मतलब ये उत्तर प्रदेश के थे। जियनपुर कोई ज़िला होगा या फिर गांव होगा वाराणसी में, है ना। तो वहाँ पे 28 जुलाई और 1927 को इनका जन्म हुआ, ठीक है। और इनके माता थी बागेश्वरी देवी और, और पिता का नाम था नागर सिंह, जो कि एक शिक्षक थे। और शिक्षा के बारे में मैंने उतना डिटेल में मैंने नहीं लिखा है, जो इम्पोर्टेंट है मैंने वही लिखा है। इन्होंने अपनी पीएचडी बीएचयू से पूरा की, पूरी की। बीएचयू का नाम सुने होंगे आप लोग, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। तो पीएचडी इन्होंने यहाँ से की और पीएचडी इन्होंने किस सब्जेक्ट में की? पृथ्वीराज रासो की भाषा में, है ना। ये एक टॉपिक है और इस टॉपिक पे इन्होंने पूरा का पूरा पीएचडी कर लिया, देखा इन्होंने। और इनकी पीएचडी कब पूरी हुई? 1956 में, ठीक है। याद रहेगा आपको। बताओ तो पीएचडी इन्होंने कब की? 1956 में। कौन सा विषय था इनका? पृथ्वीराज रासो की भाषा। अभी पृथ्वीराज रासो का मतलब क्या होता है? ये जो पृथ्वीराज चौहान का नाम आप लोग सुने होंगे, जो काफ़ी फेमस क्या थे, शासक थे, काफ़ी हिम्मत वाले थे, काफ़ी बहादुर थे। खैर इनके बारे में कभी और बात की जाएगी। तो पृथ्वीराज के लाइफ के बारे में चंद बरदाई ने, चंद बरदाई इनके बचपन के दोस्त थे, पृथ्वीराज चौहान के बचपन के दोस्त थे चंद बरदाई। इन्होंने ही पृथ्वीराज के बारे में पूरी जीवनी लिखी है। तो उसी के भाषा पे इन्होंने पूरी की पूरी पीएचडी कर डाली। किसने? नामवर सिंह ने। फिर इनका सम्मान, इनको कुछ सम्मान मिला है, जैसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1971 में कविता के नए प्रतिमान, क्या कविता के नए प्रतिमान जब इन्होंने लिखी तो इसी पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल गया।
तो अगर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाए कि नामवर सिंह को कौन सा पुरस्कार मिला है तो आप बताएँगे साहित्य अकादमी पुरस्कार किस चीज़ के लिए मिला है? तो कविता के नए प्रतिमान के लिए मिला है। कब मिला है? उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला है। इनकी मेन रचनाएँ ऐसे तो बहुत सारे बहुत सारी रचनाएँ। आप जब थोड़ा सा भी बुक आप पढ़ेंगे, है ना तो आपको मिल जाएगा। फ़िलहाल के लिए मैंने यहाँ पे लिखा है, रचनाएँ इनकी क्या थी? तो पृथ्वीराज रासो की भाषा इनकी रचना है और एक है वाद विवाद संवाद। ये वाद विवाद संवाद से ही ये चैप्टर उठाया गया है और इनका निधन 19 फरवरी 2019 को हुई। ठीक है मतलब अभी पिछले साल ही इनकी मृत्यु हुई थी। वैसे आपको पुस्तक में मिलेगी नहीं, आपको जब आप बुक पढ़ेंगे ना तो आपको उसमें इनकी डे, डेट ऑफ़ डेट नहीं मिलेगा। और शिष्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के थे ये, मतलब हजारी प्रसाद द्विवेदी इनके शिष्य नहीं थे, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के ये शिष्य थे। कौन? नामवर सिंह। क्लियर है? तो ये है इनका परिचय और I hope कि आपको सब समझ में आ ही गया होगा परिचय। क्लियर है? बढ़ते हैं सारांश की तरफ। तो प्रस्तुत पाठ प्रगीत और समाज एक निबंध है। क्या है? एक निबंध है। आप अच्छे से याद रखिए, एक निबंध है जिसके रचनाकार नामवर सिंह हैं। वे एक प्रतिभाशाली और प्रख्यात आलोचक थे। ठीक है, बहुत ही अच्छा आलोचक थे ये। फिर यह निबंध उनकी लिखी गई आलोचनात्मक निबंधों की पुस्तक वाद विवाद संवाद से ली गई है। क्लियर है? तो ये जो तो ये जो पाठ लिया गया है निबंध प्रगीत और समाज, ये कहाँ से लिया गया है? तो नामवर सिंह की लिखी गई किताब है वाद विवाद संवाद, वहीं से ली गई है। इस निबंध में लेखक प्रगीत के ऐतिहासिक विकास के बारे में बात करते हैं। इस निबंध में लेखक प्रगीत, आप थोड़ा सा सब्र रखिए, मैं आपको बताता हूँ प्रगीत क्या होता है। इस निबंध में क्या होता है? इस निबंध में लेखक प्रगीत के ऐतिहासिक विकास के बारे में बात करते हैं। आ, मतलब ये जो प्रगीत है, इस प्रगीत का विकास कैसे कैसे हुआ, क्या क्या कठिनाइयाँ आई, उसी के बारे में है। लेखक बताते हैं कि कोई भी काव्य रूप ऐतिहासिक सामाजिक ज़रूरतों की उपज होती है। मतलब कोई भी कविता का जो रूप होता है, कविता के कई सारे रूप होते हैं, है ना। कुछ गीत गीत के टाइप के लिखे होते हैं, यानी कि कुछ प्रगीतात्मक होते हैं, कुछ प्रबंध काव्य होते हैं, कुछ महाकाव्य होते हैं, है ना। तो ऐसे जो भी काव्य के रूप होते हैं वो ऐतिहासिक सामाजिक ज़रूरतों के हिसाब से ही बनते हैं। जैसी ज़रूरत पड़ी वैसी कविता का रचना रचा गया, जैसी ज़रूरत पड़ी वैसी कविता लिखी गई, जिस रूप में पड़ी उस रूप में कविता लिखी गई। क्लियर? तो इसी के बारे में इस चैप्टर में बात की गई है कि कैसे प्रगीत का विकास हुआ है। अब देखते हैं प्रगीत क्या होता है।
प्रगीत का अर्थ होता है ऐसा गीत जिसमें गायक अपनी कहानी को व्यक्त करता है। क्लियर है? प्रगीत क्या होता है? प्रगीत का अर्थ होता है ऐसा गीत। अब गीत का तो आप सुने होंगे, गीत का मतलब जानते हैं ना, जो गाया जाता है। तो प्रगीत का मतलब ऐसा गीत होता है जिसमें जो गायक होता है वो अपनी ही कहानी को बताता है, वो अपनी ही कहानी को बताता है। अच्छा चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। आज आप लोग काफ़ी सारे गाने सुनते हैं, सुनते हैं? तो आप बताओ, जब आप गाने सुनते हैं तो जो एक्टर होता है वो अपनी मन की बात सुनाता है ना। गाने में कोई भी एक्टर, मतलब गाना तो सिंगर गा रहा होता है, लेकिन वो सिंगर किसके तरफ से गाता है? एक्टर की तरफ से गाता है। तो जो एक्टर होता है उस गाने में वो अपनी ही फीलिंग्स की तो बताता है, अपनी फीलिंग्स को बताता है, चाहे वो जिस भी रूप में हो, है ना। तो आजकल जो भी हम लोग गाने सुनते हैं उसमें क्या होता है, जो एक्टर होता है उस गाने में वो अपनी फीलिंग्स को उस गाने के, गाने के रूप में व्यक्त करता है सामने वाले से। लेकिन गाता कौन है? गाता सिंगर है। तो ये तो फिल्मों की बात है, लेकिन जो रियलिटी में जो कवि होते हैं, जो कवि होते हैं, अगर वो प्रगीत लिखते हैं तो प्रगीत में वो क्या क्या लिखेंगे? अपनी ही कहानी लिखेंगे और उसे गाएंगे। क्या करेंगे? उसे गाएंगे। तो यही होता है क्या? प्रगीत। क्लियर कट हुआ प्रगीत क्या होता है? तो प्रगीत क्या होता है? एक ऐसा गीत जिसमें गायक अपनी कहानी को व्यक्त करे, अपनी ही दुखड़े, अपने ही सुखड़े, जो भी है, है ना, समझ रहे हैं बात को ना। तो अपने ही कहानी को व्यक्त करता है। और अभी मैंने आपको अपने आजकल के गानों के बारे में मैंने एग्जाम्पल दिया ही। फिर कहते हैं लेखक का मानना है कि प्रगीत हिंदी की अपनी लोकपरक जातीय काव्य संवेदना का आधुनिक विकास है। मतलब क्या है? लोकपरक। लोकपरक का मतलब क्या होता है? देखो, परक, लोक मतलब लोग और परक मतलब परखना, जांच पड़ताल करना। तो देखो ऐसा ही ऐसा ही वर्ड इसमें बहुत सारा है, बहुत हार्ड हार्ड वर्ड है। तो क्या है प्रगत, प्रगीत जो है, प्रगीत हिंदी की अपनी लोगों के परख की जातीय काव्य संवेदना का आधुनिक विकास है। मतलब जो आज जो इतने सारे गीत चल रहे हैं ये सभी किसके रूप हैं? प्रगीत के रूप हैं। और ये ये आधुनिक विकास है किसके? लोगों के परखने के जातीय काव्य। मतलब कुछ लोगों ने सोचा, इसका मतलब ये हुआ कि कुछ लोगों ने सोचा कि हमारी हमारी कहानी, यानी कि जो हमारी अपनी कहानी है उसको व्यक्त करने के लिए कुछ ऐसा भाषा हो, कुछ ऐसा सिस्टम हो जिससे हम लोग अपनी कहानी को बता सके। ऐसा ना हो कि अपनी कहानी को कहानी के रूप में लिखना पड़े, ऐसा हो कि हम अपनी कहानी को गा के सुना सके, है ना, गा के सुना सके। तभी जाकर आज क्या उत्पन्न हुआ है? आज प्रगीत का आधुनिक विकास हो गया है। और आज जहाँ भी आप मूवी देखेंगे गाने ज़रूर मिलेंगे, और वो गाने किसके रूप हैं? प्रगीत के ही रूप हैं।
आगे कहते हैं कि प्रगीत धार्मिक कविताएँ, मतलब ऐसी कविताएँ जो प्रगीत के रूप में लिखी गई हैं, न तो सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति के लिए पर्याप्त मानी जाती हैं और न उनसे इसकी अपेक्षा ही की जाती है, क्योंकि आत्मपरक अनुभूतियों की अभिव्यक्ति मात्र है। मतलब पुराने समय में जब लोग, जब कोई प्रगीत लिखा करता था, है ना, आज तो प्रगीत आम बात है ना, आज तो गाने आम बात है, गीत आम बात है, गाने कविता के रूप में गाने लिखना काफ़ी आम बात है। लेकिन जब शुरुआत में जब इसकी प्रगीत की अवधारणा हुई, जब प्रगीत लोग लिखने लगे तो लोग क्या मानने लगे? सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति के लिए पर्याप्त मानी जाती है, न तो, है ना, न तो सामाजिक यथार्थ, मतलब जब प्रगीत लिखी जाती थी पुराने समय में, जब नई नई आई थी प्रगीत, तो उस समय इसे सामाजिक यथार्थ नहीं माना जाता था। सामाजिक यथार्थ मतलब समाज के लिए अच्छा नहीं माना जाता था, या फिर समाज के लिए उसमें कोई भी जगह उसको नहीं दी जाती थी। क्यों नहीं दी जाती थी? क्योंकि इसमें आत्मपरक, अभी मैंने ऊपर बताया लोकपरक, लोकपरक मतलब लोगों के लिए लोग जब जांच पड़ताल करते हैं तो उसे लोकपरक कहते हैं। आत्मपरक का मतलब होता है खुद से जांच परख करना, खुद से परखना या फिर खुद के लिए। बात आई समझ में? तो पुराने समय में जब प्रगीत लिखे जाते थे तो सामाजिक यथार्थ नहीं माना जाता था, मतलब ये माना जाता था कि उसमें समाज की कोई भी भावनाएँ, समाज की कोई भी बात उस प्रगीत में नहीं लिखी गई है, और ना इसकी अपेक्षा मतलब की भी जाती थी, मतलब और ना ही यह अपेक्षा भी की जाती थी कि कोई अगर प्रगीत लिख रहा है तो उसमें सामाजिक यथार्थ होगा, ये कोई उम्मीद भी नहीं लगाता था। जैसे मान लो कि मैंने एक प्रगीत लिखा, मैंने क्या लिखा? प्रगीत लिखा। अब इस प्रगीत में मैं लिखूंगा क्या? अपनी ही कहानी तो लिखूंगा लिखूंगा, मतलब मेरे दिल के अंदर जो होगी, मेरी भावनाएं जो होंगी, मैं उसी को व्यक्त करूंगा। तो उस समय के लोग, जब नई नई प्रगीत आई थी तो उस समय के लोग इसको क्या मानेंगे? इसे सामाजिक यथार्थ नहीं मानेंगे, क्योंकि इसमें समाज की बात तो है नहीं। और पुराने समय में जब कविताएं लिखी जाती थी तो उसमें समाज की बात की जाती थी, समाज के अच्छाई बुराई के बारे में बात की जाती थी, बहुत बड़ी बड़ी कविताएं लिखी जाती थी, बहुत बड़ी बड़ी कविताएं, जैसे महाभारत लिखी गई, रामचरितमानस लिखी गई, पृथ्वीराज रासो लिखी गई, है ना। इसको प्रबंध काव्य कहते हैं। जो बड़ी बड़ी कविताएं लिखी जाती हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रबंध काव्य कहते हैं। तो उस समय ऐसी कविताएं लिखी जाती थी। तो जैसे मैंने अपना एग्जाम्पल दिया कि जब मैंने कोई प्रगीत लिखा है उसमें मैं अपनी ही फीलिंग्स के बारे में मैं लिखूंगा, अपनी भावनाओं के बारे में लिखूंगा, तो लोग इसको सामाजिक यथार्थ नहीं मानेंगे, क्योंकि उसमें समाज की बातें नहीं लिखी गई है। ठीक है। फिर अब ये क्यों नहीं मानी जाएगी? क्योंकि ये आत्मपरक अनुभूतियों की अभिव्यक्ति मात्र है। मतलब प्रगीत में हम लोग केवल आत्मपरक, अपनी ही जांच परख करके उसमें जो भी लिखेंगे, जो भी भावनाएं होंगी वही हम लोग लिखेंगे प्रगीत में। बात यहाँ तक क्लियर है?
फिर <clears throat> एक नाम लेते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत प्रबंध काव्य ही थे। अभी मैंने ऊपर प्रबंध काव्य के बारे में बताया। प्रबंध काव्य का मतलब क्या था कि ऐसा काव्य जो कि बहुत बड़ी बड़ी होती है है ना, ऐसा कविता जो पूरा एक किताब लिखा जाता है उसको प्रबंध काव्य। जैसे महाभारत है, क्या है, एक प्रबंध काव्य है, रामचरितमानस एक प्रबंध काव्य है, ठीक है। तो इतनी बड़ी बड़ी कविताएं, पूरा कहानी टाइप का एक किताब लिखा जाता था। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है ना, इनको ये प्रगीत के लिए, ये प्रगीत की काफ़ी शिकायत क्या करते थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल प्रगीत की शिकायत क्या करते थे, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो सिद्धांत थे, जो लिखने के सिद्धांत थे, वो प्रबंध काव्य थे, बहुत बड़े बड़े कविताएं ये लिखा करते थे। और प्रगीत तो काफ़ी छोटी होगी। मान लो कि आपके अंदर जो फीलिंग है, जो भावनाएं हैं, वो आप पूरा किताब थोड़े ना लिख देंगे, बस उससे आप एक गीत लिखेंगे, आपकी भावनाएं ख़त्म हो जाएंगी। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल को इस बात की शिकायत होती थी कि इतनी छोटी छोटी कविताएं भी कोई कविताएं होती हैं क्या? तो इनका सिद्धांत प्रबंध काव्य होता था, ठीक है। और इसलिए शिकायत होती थी क्योंकि उन्हें लगता था कि आज के लोगों के पास लंबी कविताएं पढ़ने का समय ही नहीं है, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का सिद्धांत क्या था? प्रबंध काव्य था। वो बहुत बड़ी बड़ी कविताएं लिखा करते थे और उनको प्रगीत से या फिर छोटी कविताओं से बहुत ही शिकायत हुआ करती थी, क्योंकि उनको लगता था कि आज के समय आज के समय के लोगों के पास क्या है, आ, समय ही नहीं है बड़ी बड़ी कविताएं पढ़ने के लिए, इसी वजह से उनको शिकायत हुआ करती थी। लेकिन आप आप सोचो, आप थोड़ा अपना दिमाग लगा के सोचो कि क्या ये सही है? मतलब क्या सिर्फ प्रबंध काव्य ही लोगों को पढ़ना चाहिए? प्रबंध काव्य मतलब क्या, बहुत बड़ी बड़ी कविताएं, क्या सिर्फ प्रबंध काव्य ही पढ़ी जानी चाहिए? क्या छोटी कविताएं नहीं पढ़ी जानी चाहिए? क्या छोटी कविता, जो छोटे छोटे कवि हैं, जो छोटी छोटी कविताएं लिखा करते हैं, क्या उनका अस्तित्व नहीं होना चाहिए? ये तो गलत बात है ना कि हमेशा सिर्फ बड़े कवि, अब बड़ा बड़ा कविता कौन लिखेगा? जो बड़े कवि होंगे, ठीक है। तो यही बात थी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल को आज के कविताओं से शिकायत हुआ करती थी। और आपको तो पता है कि नामवर सिंह जो इस कविता के, सॉरी, इस पाठ के लेखक हैं, वो आलोचक हैं, तो आलोचना ही करेंगे। आगे देखो, ये आत्मपरक, सॉरी, लेखक कहते हैं कि कहने की आवश्यकता नहीं कि ये आत्मपरक प्रगीत भी नाट्यधर्मी लंबी कविताओं के सदृश यथार्थ को प्रतिध्वनित करते हैं। मतलब कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि प्रगीत को सिर्फ छोटा कविता माना जाए, बल्कि प्रगीत भी नाट्यधर्मी लंबी कविताओं के सदृश ही सच्चाई बयान करते हैं, सच्चाई दिखाते हैं। उनमें भी भावनाएं लिखी जा सकती है। छोटी छोटी बातों में उसको हम क्या कहते हैं कि आ, कम शब्दों में, कम शब्दों में ज़्यादा बात ये की जा सकती है प्रगीत में। मतलब कम शब्दों में बहुत बड़ी बड़ी बातें लिखी जा सकती हैं, जैसे कि नाट्यधर्मी कविताओं में होता है। नाट्यधर्मी कविता किसको कहते हैं? ऐसी कविता जिस पे नाटक किया जा सके और उससे लोगों को कुछ सीखने को मिले, उसे ही कहते हैं नाट्यधर्मी कविता। तो ये तो नाटक छोटे छोटे कविता में तो होंगे नहीं ना, बहुत बड़े बड़े कविता होंगे तो ही जाकर नाटक होगा, नाटक होगी। तो वही कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि प्रगीत छोटी कविता है तो इसकी आलोचना की जाए, समाज में इसको जगह न दिया जाए। वो कहते हैं कि नाट्यधर्मी कविताओं के जैसे ही प्रगीत धर्मी कविताओं में भी यथार्थ दिखाई जा सकती है। इसमें भी कम भाषा में, कम शब्दों में बड़ी बड़ी ज़्यादा ज़्यादा बातें बताई जा सकती हैं। इसलिए प्रगीत को हम लोग नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए, लेखक के अनुसार यदि विद्यापति को, क्या लेखक के अनुसार यदि विद्यापति को हिंदी का पहला कवि माना जाए तो हिंदी कविता का उदय ही गीत से हुआ, जिसका आगे चलकर संतों और भक्तों की वाणी में हुआ। ठीक है, मतलब ये कहते हैं कि अगर, मतलब वो कह रहे हैं कि अगर कुछ लोग प्रगीत की आलोचना करते हैं, अगर कुछ लोग प्रगीत पे ध्यान नहीं देते हैं, प्रगीत की शिकायत करते हैं, तो ऐसा नहीं है, अगर विद्यापति को पहला कवि मान लिया जाए तो हिंदी कविता का उदय तो गीत से ही हुआ, तो फिर आज लोग क्यों प्रगीत की आलोचना करते हैं? उनका कहना यह है, क्यों आज लोग प्रगीत को अच्छा नहीं समझते हैं, समाज के लिए नहीं समझते हैं, ठीक है, क्यों उनको नीचे नज़र से देखा जाता है प्रगीत को। और आपको तो विद्यापति का नाम पता ही होगा, नहीं पता हो तो जान जाइए, विद्यापति बहुत महान राइटर राइटर हुआ करते थे, कवि भी थे, जो काफ़ी अच्छी गीत लिखा करते थे। तो वही कहते हैं कि अगर लेख, मतलब लेखक कहते हैं कि अगर विद्यापति को अगर हम लोग हिंदी का पहला कवि मान लें, हिंदी का पहला कवि माना जा रहा है इनको, तो अगर हिंदी का पहला कवि जब अपनी कविताएँ गीत से शुरू करेगा तो फिर प्रगीत को क्यों लोग आलोचना करते हैं? और फिर यही प्रगीत आगे चलकर क्या हुआ, संतों और भक्तों की वाणी बन गई। यही गीत जो कि जिस जिस रूप में विद्यापति ने अपनी कविताएँ लिखी, वही आगे चल के संतों और भक्तों की वाणी बन गई। जैसे आप लोग सुने होंगे, जैसे रैदास हैं, तुलसीदास हैं, कबीरदास है, ये लोग अपना दोहा लिखा करता था ना, तो ये लोग तो संत था, तो दोहा लिखा करता था तो ये लोग बड़ा बड़ा दोहा थोड़े लिखता था, दो लाइन की एक दोहा होती थी, ठीक है। तो ऐसी ऐसी दोहाएँ जो थी वो विद्यापति के लिखे गए गीत की भाषा से ही शुरू हुए। तो क्यों आज प्रगीत को लोग आलोचना करते हैं?
आगे कहते हैं कि आलोचकों की दृष्टि में सच्चे अर्थों में प्रगीतात्मक का आरंभ यही है जिसका आधार है समाज के विरुद्ध व्यक्ति। मतलब जो आलोचना करते हैं, प्रगीत की जो आलोचना करते हैं, उनका मतलब यह है कि जो भी अगर प्रगीत लिख रहा है वो समाज के विरुद्ध व्यक्ति है, वो समाज के लायक नहीं है। उनका कहने का मतलब यही है कि जो भी आलोच, जो भी आलोचना कर रहे हैं प्रगीत की, उनके नज़र में क्या है? उनके नज़र में सच्चे अर्थों में प्रगीतात्मकता क्या है? समाज के विरुद्ध व्यक्ति है। ठीक है, जैसे मान लो कि मैं हूँ, अगर मैंने कोई प्रगीत लिखा तो जो मेरे आलोचना करने वाले होंगे वो क्या कहेंगे कि मैं समाज के लिए व्यक्ति नहीं हूँ, मैं समाज के विरुद्ध व्यक्ति हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार प्रगीतात्मकता का अर्थ हुआ एकांत संगीत अथवा अकेले कंठ की पुकार। मतलब इस प्रकार समाज में रहते हुए भी जो लोग अगर प्रगीत लिख रहे हैं तो इसका अर्थ यह हो गया एकांत संगीत, क्योंकि प्रगीत को तो कोई सुनेगा नहीं, प्रगीत की तो सभी लोग आलोचना ही करते रहते हैं। या फिर अकेले कंठ की पुकार मतलब अकेला कोई व्यक्ति है जो प्रगीत लिखा जा रहा है, बोला जा रहा है, कोई सुनेगा तो है नहीं। ठीक है, तो यही बात है कि अगर समाज में आप हैं और आपने प्रगीत लिख रहे और आप प्रगीत लिख रहे हैं तो आपको समाज के लायक नहीं माना जाएगा, समाज के विरुद्ध व्यक्ति माना जाएगा। लेकिन प्रगीत का विकास तो खुद विद्यापति के हाथों ही हुआ, क्योंकि उनकी तो सारी कविताएं गीत के रूप में ही है। ठीक है, फिर आगे चलते हैं। लेखक थियोडोर एडोर्नो, ये एक कवि थे, तो लेखक थियोडोर एडोर्नो को याद करते हुए कहते हैं कि कविता जो कुछ कह रही है उसे सिर्फ वही समझ सकता है जो इसके एकाकीपन में मानवता की आवाज़ सुन सकता है। मतलब थियोडोर एडोर्नो कहते हैं कि कविता जो कुछ कह रही है, मतलब जो भी कविता आप पढ़ रहे हैं उसे सिर्फ वही समझ सकता है। कविता से जो भाव निकल रहा है उस भाव को वही समझ सकता है जिसके जो इसके एकाकीपन, मतलब छोटे-छोटे वर्डों में मानवता की आवाज़ सुनाई सुनाई दे। ठीक है, मतलब क्या है कि थियोडोर एडोर्नो कह रहे हैं कि अगर कोई कविता छोटी है तो आप उसको छोटी मत मानो, उसमें जो शब्द लिखे हैं और शब्दों के बीच जो अर्थ छिपा हुआ है आप उसको देखिए, उसमें भी मानवता की आवाज़ है और जो इस आवाज़ को सुन सकता है वही उस कविता को समझ सकता है। ठीक है, फिर कहते हैं कि अब जो अब समय बदल रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे समय बदल रहा है, लोग प्रगीत लिख रहे हैं, लोग प्रगीत सुन रहे हैं और लोग प्रगीत सुनना पसंद भी कर रहे हैं क्योंकि समाज बदल गया है। फिर कहते हैं कि पिछले पाँच वर्षों में, क्या? पिछले पाँच वर्षों से हिंदी कविता के वातावरण में फिर कुछ परिवर्तन के लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं। मतलब पिछले कुछ पाँच वर्षों से हिंदी की कविता के वातावरण में कुछ बदलाव दिखाई दे रहे हैं। अब आज के कवि को न तो अपने अंदर झांक कर देखने की संकोच है, न बाहर यथार्थ को समान सामना करने का कोई हिचक। मतलब अब अब आज के कवियों को, अब आज के कवियों को न तो अपने अंदर झांक के देखने की ज़रूरत है कि मैं क्या लिखूं, क्या मैं गलत तो नहीं लिख रहा हूँ, क्या मैं तो सही तो नहीं लिख रहा हूँ। आज किसी भी कवि को अपने अंदर झांक कर देखने की ज़रूरत नहीं है। मतलब अब इसका ये मतलब नहीं है कि कुछ भी गलत सलत लिख दिया जाए, ऐसा मतलब नहीं है। मतलब ये है कि पुराने समय जैसे कोई अगर कुछ लिख रहा है तो उसको ये ध्यान देना पड़ता है कि कहीं मैं प्रगीत ना लिख बैठूं। अगर मैंने अगर मैंने प्रगीत लिख दिया, अगर मैं प्रगीत लिख दिया तो फिर समाज में उसकी आलोचना होगी। तो ये बात यहाँ पे है कि उसको अब अपने अंदर झांक कर देखने की ज़रूरत नहीं है और अब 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 बाहर यथार्थ का सामना भी करने की अब कोई हिचक नहीं है। मतलब अब बेधड़क लिखो, बेझिझक लिखो, कोई रोक टोक नहीं, कोई आलोचना नहीं। अब हर कैटेगरी के लोग यहाँ पे हैं, हर श्रेणी के लोग हैं, सुनने वाले, पढ़ने वाले, समझने वाले। तो अब कोई भी दिक्कत नहीं है, आप चाहे जैसे भी कविताएँ लिखें। अब आज के समय में क्या है, गाने देख लो, कितने सारे गाने लिखे जाते हैं और सारे लोगों को गाने पसंद है। तो गाने क्या है, प्रगीत ही तो है, क्योंकि उसमें एक व्यक्ति अपनी कहानी बताता है और गाता है। मोटिवेशनल स्पीचेस लिखी जाती है, मोटिवेशनल कविताएँ लिखी जाती हैं। तो आज कोई टेंशन नहीं है, जिसको जो लिखना है वो समझे, पढ़े। तो ये इस चैप्टर का यही सारांश है। जब ये चैप्टर काफ़ी हार्ड था, लेकिन मैंने इसमें काफ़ी मेहनत किया है, है ना, काफ़ी मेहनत किया है मैंने इसको लिखने में। तो और ये मैंने आ, मैं आशा करता हूँ कि आप भी इसको अच्छे से मेहनत से इसको याद कर लें, ठीक है। और अगर आप लोग इंग्लिश के क्वेश्चन आंसर का वेट कर रहे हैं तो थोड़ा और वेट कर लो, मैं आपको क्वेश्चन आंसर जल्दी ही प्रोवाइड करा दूंगा आपके ऐप पे पीडीएफ के फॉर्म में, और आप उससे लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, धन्यवाद।